भारत में धंतेरस के दिन सोना खरीदना सबसे शुब माना जाता है आपका भी धंतेरस पर अगर सोना खरीदने का मन है लेकिन आपका बज़ट बहुत जादा नहीं है लेकिन त्योहार पर गोल्ड लेना शुब होता है इसलिए आप निवेश करना चाहते हैं तो अब आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है आप डिजिटल गोल्ड खरीद सकते हैं पेटियम गूगल पे जैसे अपस पर आप डिजिटल गोल्ड खरीद पाएंगे यहाँ पर आप्शिन्स दिये गए होते हैं तो चले आपको इस वीडियो में हम यह बताते हैं कि आप किस तरीके से बहुत कम अमाउंट में सोना खरीद सकते हैं तो अगर आप चाहते कि आप पेटियम एप से आप सोना खरीदे तो इसके लिए आपको पेटियम एप को ओपन कर लिना है उसके बाद होम पेज पर सर्च पार में गोल्ड सर्च करना है जब आप सर्च करेंगे त 0.04 रुपए में सोना खरीद सकते हैं कि इतना तो minimum आपको खरीदना ही है यहाँ पर आप amount और वजन दोनों तरीकों से gold खरीद सकते हैं अगर आप amount डालेंगे तो आपके सामने gold का वजन आ जाएगा और अगर आप वजन लिखेंगे तो आपके आगे amount आ जाएगा कि आपको इतना पे करना है आप इसी तरीके से दूसरी apps पर भी आप gold खरीद सकते हैं चाहे फोन पे हो चाहे वह Google पे हो तो आपको यह सिंपल से steps आपको follow करने और आप सोना खरीद पाएंगे तो अब आप को हम यह बताते कि आप 10 रुपे में भी सोना खरीद सकते हैं जैसे माल आपको 0.1930 ग्राम का सोना मिलेगा और 3% GST मिलाकर आपको 1031 रुपई देने होंगे अब इसके लावा अगर हम बात करने की सोने का जो रेट है वो क्या चल रहा है तो 10 नमबर को धंतेरस है 9 नमबर के अगर हम सोने के रेट की बात करें तो थोड़ा सा क्योंकि इस्राइल ह मास में वार चल रहा है तो इसकी वज़े से इन दुनों सोने के जो रेट है वो थोड़े से बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं तो नई दिली में 22 कैरेट सोने का रेट 56,250 रुपए प्रती 10 ग्राम है और अगर 24 कैरेट सोने की बात कर ले तो 61,350 रुपए प्रती 10 ग्रा इसके अलावा जब आप सोने खरीदने के लिए जाते हैं तो आपके पास ध्यान रखे कि काफी सारे ओप्षिंस हैं आप गहने ना खरीद कर आप गोल्ड में अनलाइन निवेश कर सकते हैं अगली दिवाली तक अगर आप इस दिवाली पर भी इन्वेस्ट करते हैं तो सकता है अगर आप सोने के रिटन के बारे में सोने के निवेश ऑप्शन्स के बारे में और बाके तमाम चीजों के बारे में सोने से जुड़ी जानना चाहते हैं तो गुड रिटन्स के पेज पर एक पूरा इंटेव्यू भी अप्लोड़िड है जिस पर आप जाकर देख सकते जानकारी ले सकते हैं इसके अलावा आपको दो-तिन चीजे जरूर याद रखनी है जब आप सोना लेने के लिए जाते हैं तो जिस दिन आप सोना खरीद रहे हैं आप उस दिन का रेट एक बार जरूर चेक कर ले आप इस चीज का ध्यान रखे कि आप पेमेंट को ऑनलाइन देने की कोशिश करें ताकि कोई फ्रॉड ना हो इसके अलावा सोने की प्योरिटी आप जरूर चेक कर ले हॉल मार्किंग का ध्यान रखे इन दो-तिन चीजों का अगर आप ध्यान देंगे तो आप किसी फ्रॉड का शिकार नहीं होंगे वीडियो में इतना ही जानकारी कैस से लिए कॉमेंट करके बताएं अगर फेस्बुक पर देखने तो फेस्बुक पेश को लाइक करें यूट्यूब पर देखने तो गुल डूटेंस के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले